प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से कुछ ही देर के बाद दादरा नगर हवेली पहुंचेंगे। सिलवासा में मेडिकल कॉलेज और दमन में देवका सी फ्रंट देश को समर्पित करेंगे। इसके अलावा दादरा और नगर हवेली में आज 4,850 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं की शुरुआत करेंगे।
सिलवासा का ये Namo medical education and research institute बनकर तैयार है। प्रधानमंत्री मोदी इसे राष्ट्र को समर्पित करेंगे। इससे केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नागर हवेली, दमन एवं दीव के नागरिकों की स्वास्थ्य सेवाओं में अभूतपूर्व वृद्धि होगी। अत्याधुनिक मेडिकल कॉलेज में नवीनतम अनुसंधान केंद्र, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पत्रिकाओं से सुसज्जित चौबीसों घंटे केंद्रीय पुस्तकालय, विशेष चिकित्सा कर्मचारी, चिकित्सा प्रयोगशालाएं, स्मार्ट लेक्चर हॉल, अनुसंधान प्रयोगशालाएं, शरीर रचना संग्रहालय, क्लब हाउस और खेल सुविधाएं शामिल हैं। छात्रों और संकाय सदस्यों के लिए आवासीय परिसर की सुविधा भी मुहैया कराई गई है।
हमारी पूरी जो यहाँ की मेडिकल एजुकेशन है वो पूरी डिजिटली कनेक्टेड है। बहुत जगह ऐसा होता है कि हम बच्चों को सुविधाएँ नहीं मिल पाती हैं, तो ये सुविधाएँ यहाँ पे सारी की सारी लेस हैं, चाहे वो कोई भी सुविधा हो। जैसे कि हम बोलेंगे हॉस्पिटल, हॉस्टल की सुविधाएं हैं, हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल भी हमारा बहुत बड़ा है जो।
35 एकड़ और 203 करोड़ की लागत से बना ये Namo medical education and research institute केंद्र शासित प्रदेश दादर नगर हवेली और दमन दीव का पहला मेडिकल कॉलेज है। इस Namo medical education and research institute के बन जाने से आदिवासी बहुल इस क्षेत्र में न केवल वर्ल्ड क्लास चिकित्सा सुविधा मिलेगी, बल्कि यहाँ के जो बच्चे हैं वो अपने घर के पास ही मेडिकल की पढ़ाई कर सकेंगे।
प्रधानमंत्री सिलवासा के साइली मैदान में 4,850 करोड़ रुपए से ज्यादा की छियानवे परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण करेंगे। इन परियोजनाओं में दादरा और नगर हवेली जिले के मोरखल, खेरडी, सिंदोनी और मसाट के सरकारी स्कूल शामिल हैं। जिले की सड़कों का सौंदर्यीकरण, सुदृढ़ीकरण और चौड़ीकरण, अंबावाड़ी, परियारी, दमनवाड़ा, खारीवाड़ और सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज, दमन के सरकारी स्कूल, मोती दमन और नानी दमन में मछली बाजार और शॉपिंग कॉम्प्लेक्स और नानी दमन में जल आपूर्ति योजना की विस्तार की परियोजनाएं शामिल हैं।
मुझे एक बताते हुए गर्व भी हो रहा है कि शिक्षा हो, हेल्थ हो, सोशल सेक्टर हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, ये सारे क्षेत्रों में अकल्पनीय, अद्भुत इस क्षेत्र में बदलाव हुआ है।
प्रधानमंत्री दमन में देवका सीफ्रंट भी राष्ट्र को समर्पित करेंगे। लगभग एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए की लागत से करीब 5.45 किलोमीटर का सी फ्रंट बनाया गया है। देश में अपनी तरह का एक तटीय विहार स्थल बनाया गया है। इससे स्थानीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिलेगा और पर्यटकों को आकर्षित भी करेगा। यह अवकाश और मनोरंजन गतिविधियों का नया केंद्र बन जाएगा। इस विश्व स्तरीय पर्यटन स्थल में अत्याधुनिक प्रकाश व्यवस्था, पार्किंग सुविधाएं, बगीचे, फूड स्टॉल, मनोरंजन के विभिन्न साधन उपलब्ध कराए गए हैं।
दमन में देवका बीच पर ये नमो पथ आपको जो दिखाई दे रहा है उसका भी उद्घाटन प्रधानमंत्री करेंगे। और इसके साथ साथ ही दमन में एक रोड शो है जिसके लिए दमन निवासी बेसब्री से प्रधानमंत्री का इंतजार कर रहे हैं।
भविष्य में यहाँ लग्जरी टेंट सिटी बनाने का प्रावधान भी किया गया है। दमन से नीरज सिंह और सिलवासा से नीतेंद्र सिंह की रिपोर्ट, DD News.